राजस्थान में कांग्रेस में चल रही अंदरूनी खींचतान के बीच विधायकों और मंत्रियों से पार्टी के राजस्थान प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा ने एक एक कर बातचीत की थी। यह बातचीत तीन दिन तक चली, जिस दौरान सीएम अशोक गहलोत समेत 108 विधायकों ने अपनी बात रखी, जबकि इस पूरे संवाद कार्यक्रम से दो मंत्री और चौदह विधायक गैर हाजिर रहे। सभी से बातचीत के बाद उनके क्षेत्र को लेकर तैयार की गई सर्वे रिपोर्ट इन्हें सौंप दी गई। वहीं बताया जा रहा है कि 60 मंत्री और विधायकों के टिकट मिलने की संभावना अब खत्म नजर आ रही है। माना जा रहा है कि 2018 में जिन 40 सीटों पर उम्मीदवार को हार मिली थी, उन्हें दोबारा टिकट नहीं दिया जाएगा। फिलहाल पार्टी तीन से चार सर्वे और करेगी, उसके आधार पर अंतिम फैसला लिया जाएगा। जिन विधायकों ने इस संवाद में हिस्सा नहीं लिया, उसमें पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट भी शामिल थे। वहीं जलदाय मंत्री महेश जोशी भी इससे दूर रहे। अनुपस्थित रहने पर सभी ने अलग अलग कारण गिनाए। विधायक हाकिम अली खान ने पार्टी नेतृत्व को बताया कि हज से लौटने के कारण वह संवाद में नहीं जा पाए, जबकि जलदाय मंत्री महेश जोशी ने बताया कि उनकी पत्नी की तबीयत खराब है। विधायक मीना कंवर वायरल फीवर के कारण इस मीटिंग में नहीं आ पाई। इस पूरे संवाद में 27 मंत्रियों ने हिस्सा लिया। सभी से रंधावा ने एक एक कर बातचीत की है। सीएम अशोक गहलोत ने बताया कि रंधावा जी की देखरेख में सर्वे कराया गया है, जो कि हर विधायक के साथ साझा किया गया है। सीएम गहलोत ने बताया कि हर महीने काम को लेकर रिपोर्ट आएगी ताकि विधायक अपने काम में सुधार कर सकें। हालांकि इस सर्वे रिपोर्ट को कुछ विधायक मानने को तैयार नहीं हैं। पीपलदा के विधायक ने कहा है कि वह सर्वे रिपोर्ट नहीं मानते। इसके अलावा दूदू के विधायक और सीएम के सलाहकार बाबूलाल नागर ने भी अपनी जीत का दावा पेश करते हुए कहा कि मेरी सीट तो नंबर एक पर है, चाहे कांग्रेस से लड़ूं या बीजेपी से या फिर निर्दलीय लड़ जाऊं, मेरी जीत तो पक्की है। लेकिन इस सर्वे रिपोर्ट के बाद Rajasthan Congres में खलबली मच गई है। बताया जा रहा है कि 60 विधायक और मंत्री ऐसे हैं जिनका टिकट हाईकमान ने काटने का आदेश जारी कर दिया है। उन 60 लोगों का नाम, उनकी सूची अब सीएम गहलोत और प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा के पास पहुंच गई है। कहा यह भी जा रहा है कि अगले महीने फिर से सभी विधायकों के साथ एक बैठक होगी और उस बैठक में उन सभी विधायकों को बता दिया जाएगा कि आपको टिकट नहीं मिलने वाला है। कुछ विधायकों को सूत्रों के अनुसार जानकारी भी मिल गई है कि उनका टिकट पर खतरा मंडरा रहा है, इसलिए विरोध होने की भी आशंका जताई जा रही है। संभावना यह भी जताई जा रही है कि सीएम अशोक गहलोत के 40 से 42 ऐसे विधायक हैं जिनका टिकट कटने की उम्मीद की जा रही है। गहलोत भी इस बात से खुश नजर नहीं आए। सर्वे रिपोर्ट में उनके अपने खास नेताओं का भी नाम शामिल है। इसमें सचिन पायलट के 15 से 18 विधायक हैं जिनका टिकट काटने की तैयारी चल रही है। अब गहलोत कैंप और सचिन पायलट कैंप दोनों के ही नेता कांग्रेस हाईकमान से नाराज़ बताए जा रहे हैं। अब अगर इन सिटिंग एमएलए के टिकट काटे गए तो Rajasthan Congres बड़ा हंगामा भी हो सकता है। बताया तो यह भी जा रहा है कि यह सभी विधायक कांग्रेस पार्टी छोड़ भाजपा में या फिर दूसरे दल से भी चुनाव लड़ सकते हैं। आम आदमी पार्टी भी इस सर्वे रिपोर्ट को पाने की कोशिश में है। आम आदमी पार्टी ने भी दावा किया है कि कांग्रेस जिन 60 मंत्रियों विधायकों का टिकट काटेगी, वह सभी को अपनी पार्टी से टिकट देंगे। वहीं हनुमान बेनीवाल के करीबियों ने भी दावा जताया है कि कांग्रेस पार्टी जैसे ही यह फैसला करेगी कि इन मंत्रियों और विधायकों का टिकट काटा जाएगा, उनको अपने पाले में लाने की कोशिश रहेगी। वहीं सचिन पायलट के करीबी का दावा है कि पायलट के करीब 15 से 18 सिटिंग एमएलए ऐसे हैं जिनका कांग्रेस टिकट काटने की तैयारी कर रही है। अगर ऐसा हुआ तो Rajasthan Congres में बड़ी बगावत हो जाएगी। लेकिन कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं का दावा है कि जब भाजपा अपने सिटिंग एमएलए के टिकट काट सकती है और पार्टी में कुछ भी नहीं होता तो कांग्रेस भी ऐसा कर सकती है। 2013 और 2008 विधानसभा चुनावों के नतीजों को देखते हुए ही कांग्रेस ने यह फैसला किया है कि सर्वे हर महीने कराया जाएगा, उसके आधार पर ही टिकट देंगे। पार्टी हर बार चुनाव सिर्फ़ इस वजह से हार जाती है कि सिटिंग एमएलए को टिकट दे दिया जाता है। सिटिंग एमएलए के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी विधानसभा क्षेत्र में होती है और उसको टिकट देते ही चुनाव पार्टी हार जाती है। अब उससे बचने के लिए कांग्रेस पार्टी अपने 60 से ज़्यादा विधायकों को टिकट काटने की तैयारी में लग गई है।